Hello friends, welcome to my YouTube channel AR Resolution. आप लोग कई बार शुगर के लिए टेस्ट कराते हैं तो डॉक्टर्स जो है आपको फास्टिंग पीपी टेस्ट लिख के देते हैं या फिर O G T T G T T test लिख के देते हैं या H B A one C test लिख के देते हैं। आप लोग कंफ्यूज होते हैं कि हर बार अलग अलग टेस्टिस क्यों होते हैं। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि अगर डॉक्टर आपको H B A one C test लिख के देते हैं तो उस टेस्ट का क्या मतलब होता है। तो H B A one C test जो होता है उसको डॉक्टर्स आपको अलग अलग नाम से भी लिख के दे सकते हैं, जैसे haemoglobin A one C, H B A one C, A one C and H B one C. अब हम जानते हैं ये H B A one C होता क्या है। तो H B A one C जो होता है वह आपके हीमोग्लोबिन में ग्लूकोज की जो मात्रा है वह जांचने के लिए कराया जाता है और यह जो मात्रा बताता है तीन महीने की एवरेज मात्रा आपके हीमोग्लोबिन में ग्लूकोज की तीन महीने के अंदर जो एवरेज मात्रा है वह बताने के लिए आपका H B A one C test कराया जाता है। That means आपके थ्री मंथ्स के अंदर आपके जो हीमोग्लोबिन है यानी कि जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं उनमें ग्लूकोज की एवरेज मात्रा क्या रही है वह जानने के लिए डॉक्टर्स आपका H B A one C test कराते हैं कि आपकी जो हीमोग्लोबिन है उसमें ग्लूकोज की मात्रा तीन महीने के अंदर इंक्रीज़ तो नहीं हुई है या डिक्रीज़ तो नहीं हुई है, वह जांचने के लिए यह टेस्ट आपका कराया जाता है। और अब हम जानते हैं कि जो आपका H B A one C test कराया जाता है ये आपका सिर्फ थ्री मंथ्स के अंदर की ही एवरेज क्यों बताता है। तो जैसे कि आपको पता है आर बी सी जो है वो हमारी फोर मंथ्स के अंदर एवरेज वन ट्वेंटी डेज़ के अंदर जो है वो ब्रेक डाउन हो जाती है, मीन्स डेड हो जाती हैं, डेड सेल्स में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो सारी जो आर बी सी है वो आफ्टर वन ट्वेंटी डेज़ बाद जो है वो डेड नहीं होती, कुछ बच भी जाती हैं। तो इसीलिए ही हम जो है थ्री मंथ्स के अंदर की जो है एवरेज निकालते हैं हमारे ग्लूकोज, हमारे हीमोग्लोबिन में या हमारे ब्लड में आरबीसी में जो है ग्लूकोज की मात्रा थ्री मंथ्स के अंदर कितनी रही है यह जानते हैं। अब हम जानते हैं कि इस टेस्ट को कराने का पर्पस क्या होता है। तो H B A one C test कराया जाता है अगर किसी पेशेंट को डायबिटीज़ की सिम्टम्स हैं, मीन्स ज़्यादा प्यास लग रही है, बहुत ज़्यादा यूरिन आ रहा है या फैटिगो है, तो उस कंडीशन में जो है हम पेशेंट का H B A one C test कराते हैं। या फिर पेशेंट जो है वो हाई रिस्क डायबिटीज़ है या मेलिटस है तो उस कंडीशन में भी हम पेशेंट का जो है H B A one C test कराते हैं। अगर किसी पेशेंट को हार्ट disease है, ब्लड प्रेशर है या फिजिकल इनएक्टिविटी है जिस पेशेंट की ज़्यादा, तो उस कंडीशन में भी हम H B A one C test कराते हैं पेशेंट का। अब अगर बात करें स्पेसिमेन की, तो जो H B A one C का सैंपल लिया जाता है वो एडिटा ब्लड लिया जाता है और इस टेस्ट के लिए कोई भी फास्टिंग रिक्वायर्ड नहीं होती है। अगर आप शुगर का फास्टिंग टेस्ट कराते हैं जो आपके प्रेजेंट वैल्यू ऑफ शुगर बताता है, उस टाइम पे आपको फास्टिंग रिक्वायर्ड होती है। But H B A one C test आपका थ्री मंथ्स की एवरेज बताते हैं, तो उस कंडीशन में आपको फास्टिंग रिक्वायर्ड नहीं होती। अब अगर बात करें इस टेस्ट की नॉर्मल रेंज की, तो अमेरिकन डायग्नोसिस एसोसिएट के अकॉर्डिंग इस इस टेस्ट की एच बी की वैल्यू जो होती है नॉर्मली आपकी लेस देन 5.6 परसेंट देखने को मिलती है। प्री डायबिटिक पेशेंट में यह 5.7 से 6.4 के बीच में देखने मिलती है और डायबिटिक पेशेंट में यह मोर देन 6.5 परसेंट देखने को मिलती है।